सभा चुनाव संपन्न हो चुका है। 25 मार्च को उत्तर प्रदेश में योगी की नई सरकार बनी। अब निकायों को चुनाव को लेकर अभी कोई सरकार की तरफ से गाइडलाइन, कोई सूचना नहीं है, लेकिन नगर पंचायत और नगर पालिकाओं में चुनाव लड़ने वाले, मैं बलिया की बात कर रहा हूँ, चुनाव लड़ने वाले दावेदार कड़ी मेहनत कर रहे हैं। Bharatiya Janata party, Samajwadi party, Bahujan Samaj party, Aam Aadmi party, Congress सहित अन्य राजनीतिक दलों के नेता निकाय चुनाव में अभी से कड़ी मेहनत कर रहे हैं। आइए हम बात करते हैं बलिया जिले में कितने नगर पंचायत हैं, कितने नगर पालिका हैं। विधानसभा क्षेत्र बैरिया से शुरुआत करते हैं। विधानसभा क्षेत्र बैरिया में नगर पंचायत बैरिया, फिर उधर से हम आते हैं बलिया। बलिया विधानसभा क्षेत्र में नगर पालिका परिषद बलिया, नगर पंचायत चितबड़ा गांव। रसड़ा विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो नगर पालिका परिषद रसड़ा और बेलथरा रोड विधानसभा क्षेत्र की बात करें, अभी हाल में ही नगर पंचायत की दर्जा प्राप्त नगरा नगर पंचायत, जिसे नगर पंचायत का दर्जा मिला। वहीं नगर पंचायत बेलथरा रोड पहले से ही नगर पंचायत है। सिकंदरपुर विधानसभा क्षेत्र से बात करें, सिकंदरपुर नगर पंचायत। बांसडीह विधानसभा क्षेत्र की बात करें, यहाँ रेवती नगर पंचायत, सातवार नगर पंचायत और बांसडीह नगर पंचायत यहाँ है। ऐसे में कुल 10 नगर पंचायत नगर पालिका मिला के अपने बलिया में है। अब देखना यह होगा कि सरकार नगर पंचायत का चुनाव समय से कराती है या फिर डेट को आगे ले जाती है। वैसे दिसंबर माह में, दिसंबर माह 2017 में नगर पंचायतों में, नगर पालिकाओं ने, नगर पालिकाओं में नवनिर्वाचित चेयरमैनों ने, अध्यक्षों ने कार्यभार ग्रहण कर एक नई शुरुआत की थी। अब पाँच साल पूरे होने जा रहे हैं। अब पाँच साल में अब अगला चुनाव विधानसभा के बाद निकायों के होने जा रहे हैं। अब Bharatiya Janata party, Bahujan Samaj party, Samajwadi party, Congress सहित अन्य राजनीतिक दलों से कौन प्रत्याशी चुनाव मैदान में होगा, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं है। लेकिन होर्डिंग और पोस्टर के माध्यम से चुनाव लड़ने वाले दावेदार चुनावी कसरत अभी से करना शुरू कर दिए हैं। कोई वार्डों में, कोई मोहल्लों में, कोई चौराहों पर अपने लिए समर्थन मांगते दिख दिख रहा है। वैसे भारतीय जनता पार्टी की बात करें बलिया में तो दो दर्जन से अधिक दावेदार भारतीय जनता पार्टी में टिकट की लाइन में देखे जा रहे हैं। वहीं समाजवादी पार्टी से भी कई दावेदार चुनाव मैदान में चुनावी को लेकर दावेदार के रूप में देखे जा रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, तमाम दलों से कहीं ना कहीं दावेदार पार्टी से बड़े नेताओं से संपर्क बनाए हुए हैं। कोई लखनऊ में, कोई बनारस में, कोई गोरखपुर में, कोई आजमगढ़ में, जहां भी बड़े नेता हैं उन उनके पास तक जाकर अपने लिए निवेदन आग्रह कर रहे हैं। अब दिसंबर में चुनाव होगा, किस दल से कौन प्रत्याशी चुनाव मैदान में होगा ये वक्त की बात है। लेकिन अब चर्चाओं का जैसे जो चर्चा है इस समय से ही निकाय को चुनाव होंगे और प्रत्याशी मैदान में होंगे और जनता फिर एक बार अपना नया चेयरमैन चुनकर नगर पालिका और नगर पंचायतों में भेजेगी। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक के लिए इतना ही। नमस्कार।